नमस्कार। तो डब्ल्यू एम डेविस के अनुसार आ, किसी स्थल रूप का विकास किसी विशेष प्रक्रम द्वारा किसी खास संरचना वाले भूखंड पर निश्चित समय के अंदर होता है। ये जो लाइन मैंने कही, इसमें तीन चीज़ें महत्वपूर्ण है। किसी विशेष प्रक्रम द्वारा, किसी खास संरचना वाले और निश्चित समय के अंदर होता है तथा इसका विकास कई अवस्थाओं से होकर गुजरता है। और उन्होंने कहा कि ये जो विकास होता है, ये कई स्टेजेस इसके अंदर होती हैं। और जो डेविस थे, उन्होंने संरचना शब्द का प्रयोग बड़े व्यापक रूप में किया है। इसमें चट्टान की स्थिति एवं प्रकृति दोनों को सम्मिलित किया है। संरचना अपरदन को बहुत प्रभावित करती है डेविस के अनुसार, और इसी से चक्र का समापन और स्थल रूपों का स्वरूप तय होता है। संरचना जो है जिस जिस भूभाग के ऊपर कोई विशेष प्रक्रम यहाँ थोड़ी देर के लिए नदी ले सकते हैं, यदि वो अपरदन कर रही है तो उस वो उस स्थल रूप को कब काट के समतल कर देगी, समतल प्राय कर देगी, ये चीज़ जो है, ये संरचना जो है उस क्षेत्र की, उस चट्टान विशेष की, उस पर्वत विशेष की संरचना किस तरीके के पदार्थों से हुई है, इसका बहुत महत्व होता है। प्रक्रम, जैसे मैंने बताया कि आप प्रक्रम का मतलब प्रोस प्रोसेस जो है, जो अपरदन करने वाली शक्ति है, तो उसके विषय में जब अपन बात कर रहे हैं इसमें, तो आप नदी को ही मान के चलिए, दूसरे चीज़ के बारे में हम जिक्र नहीं करें। और समय अवधि, तो समय अवधि उन्होंने ये कहा कि आगे चल के उन्होंने इसको और डिस्क्राइब किया है। समय अवधि मतलब वो ये कहते हैं कि एक, एक फिक्स समय है, करीब करीब एक फिक्स समय है जिसमें वो कार्य होगा, और फिर एक और फिक्स समय जिसमें वो कार्य होगा। तो इस तरीके से उन्होंने चरणबद्ध तरीके से तीन भागों में इसको बांटा है। डेविस महोदय ने स्थल रूपों के विकास की तीन अवस्थाओं, तीन स्टेजेस उन्होंने बताई। स्थल रूप मतलब जो लैंडफॉर्म्स बनती है उनके विकास की तीन उन्होंने अवस्थाएँ बताई। वो अवस्थाएँ हैं युवा, प्रौढ़ और जीर्ण, यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड। तो अवस्था का उल्लेख किया डेविस ने, तीन अवस्था, यूथ, मैच्योर एंड ओल्ड, युवा, प्रौढ़ और जीर्ण अवस्था। संरचना, प्रक्रम और अवस्था, तीन चीजें होंगी। संरचना, प्रक्रम, नदी, अवस्था, युवा, प्रौढ़ और जीर्ण का प्रभाव वहां की दृश्य भूमि के निर्माण तथा अंतिम रूप में पड़ता है कि वहां किस तरीके की, इन स्टेजेस में किस तरीके की स्थल रूप बनेंगे और अंततः वहां पर किस तरीके का दृश्य भूमि आपको देखने को मिलेगी, वो ये चीजें तय करती हैं।
अब आगे आता है उत्थान और अपरदन का संबंध क्या है। ये सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है। इरोजन साइकिल को समझने में, चाहे वो डेविस की है चाहे वो पैंक की है, उत्थान और अपरदन का जो संबंध है वो किस तरीके से है, ये काफ़ी विवाद का विषय है। डेविस के अनुसार उत्थान की अवधि छोटी होती है और उत्थान समाप्त होने पर ही उस पर अपरदन प्रारंभ होता है। डेविस ने कहा कि जो अपलिफ्टमेंट है, कोई भी चीज़ अपने मूल जगह से ऊपर उठ रही है, जैसे ये एक सरफेस है, ठीक है। अब डेविस के अनुसार जो इस तरीके से इसमें उभार होगा इस सरफेस में, इसको अपलिफ्टमेंट कहेंगे, समतल से उसमें उभार हो। तो डेविस जो है वो उत्थान की अवधि जो है आ, उसको छोटी बताता है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि त्वरित उत्थान, मतलब उनका जो ये इस चीज़ पे सबसे ज़्यादा आलोचना भी उनकी हुई कि जो उन्होंने कहा कि भी उत्थान जो है वो कम समय में ही हो जाता है और अपरदन जब उत्थान समाप्त हो जाएगा उसके बाद उसके ऊपर कार्य करना प्रारंभ करता है। मतलब जो उनका साइकिल है उसमें उत्थान और अपरदन, अपलिफ्टमेंट और इरोजन कहीं भी साथ साथ नहीं चलते, कहीं भी ये लोग साथ साथ, ये दोनों चीज़ें साथ साथ नहीं चलते। उत्थान की अवधि छोटी और अपरदन की अवधि लंबी, जब तक कि वो सारी क्रियाएँ समाप्त ना हो जाए। इस विषय पे जर्मन जो भूगोलवेत्ता थे उन्होंने उनकी बड़ी आलोचना करी थी इस विषय को लेकर। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए ये डेविस का चक्र है, तो डेविस का जो चक्र है वो ये कहता है कि जो चीज़ें ऊपर उठती हैं यहाँ से उसका चक्र शुरू हुआ और वो घूम के यहीं पे समाप्त हो जाता है, और ये जो एरो है ये मीन सी लेवल से उस चीज़ की ऊंचाई बता रही है। ये मैक्सिमम है, ये सी लेवल है। यहाँ जिस चीज़ के बराबर ये आ जाएगी, ये जो नीचे की लाइन है ये आधार तल है। तो डेविस जो है उसके अनुसार उत्थान और अपरदन कहीं भी साथ साथ नहीं चलते।
पहले उत्थान होता है, उसके बाद उसके ऊपर अपरदन की क्रिया प्रारंभ होती है। यह संभव नहीं है, क्योंकि पृथ्वी के ऊपर, पृथ्वी तल पर इस तरह के कोई उदाहरण हमारे सामने नहीं है। और ये एक सहज सी बात है कि अपरदन की जो शक्ति है, जैसे ही कोई भूमि, कोई भी स्थलखंड आधार तल से ऊपर उठना शुरू करेगा, उसका किसी न किसी रूप में क्षय, उसका किसी न किसी रूप में नुकसान प्रारंभ हो जाएगा। इमीडिएटली जैसे ही वो थोड़ा सा उससे ऊपर उठता है, किसी न किसी रूप में उसका अपरदन, उसका अपक्षय के कारक उस चीज का नुकसान करना प्रारंभ कर देते हैं। नुकसान से मतलब यही है कि उसकी ऊंचाई को घटाने का कार्य शुरू कर देते हैं। यह संभव ही नहीं कि अपरदन के कारक इस चीज़ का इंतजार करते रहें कि पहले तो ये पूरा उठ जाए और फिर उसके बाद वो उसके ऊपर प्रभावी रूप से कार्य करें। अपरदन और अपक्षय के कारक, अनाच्छादन जिनको हम बोलते हैं, अनाच्छादन की जो शक्ति है। फिर डेविस जो है उसके जो चक्रीय व्यवस्था है उसने तीन अवस्था बताई। पहली अवस्था तो वो है जिसमें चीज ऊपर उठी, तो डेविस के अनुसार तो उसमें अपरदन होता नहीं, तो उस समय जो है क्योंकि अपरदन नहीं हो रहा होता इसलिए जो रिलीफ है वो लगातार बढ़ता जाता है। मतलब उस स्थलखंड का निचला हिस्सा और ऊपरला हिस्सा दोनों की ऊंचाई में वृद्धि होती जाती है, पहली अवस्था। दूसरी अवस्था जो है ये वो अवस्था है जब के ऊंचाई जितनी उस स्थलखंड में आनी थी वो उसको प्राप्त कर चुका है और अब उसमें आ, कोई ऊंचाई और नहीं बढ़ रही उसकी पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों से, तो भी उसके अंदर जो सबसे ऊंचा भाग है और जो सबसे निम्नतम भाग है वो स्थिर रहता है। और इस स्थिति के अंदर क्योंकि ढाल बहुत ज़्यादा है, उत्थान बिल्कुल नहीं हो रहा, तो नदी जो है प्रक्रम के रूप में वो अपनी घाटी को गहरा करने का काम करती है। तो इस कारण जो आ, सबसे ऊपर की ऊंचाई है और जो सबसे निम्न भाग है उन दोनों के बीच का गैप बढ़ता है। ये युवा अवस्था है डेविस के अनुसार।
उसके बाद जो अगली स्टेज है, उसमें लंबवत अपरदन मतलब वर्टिकल इरोजन जो नदी अपनी घाटी को गहरा करने का कार्य कर रही थी, कि अपेक्षा हॉरिजॉन्टल क्षैतिज अपरदन जो है, वो अधिक होता है। क्षैतिज अपरदन अधिक होने के कारण, और ये अपरदन दोनों जगहों पे होता है, सबसे ऊँचे भाग का भी अपरदन हो रहा है, अपक्षय के कारक और अपरदन के कारकों द्वारा, और नदी घाटी जो है वो चौड़ा होने का भी काम हो रहा है। जब चीज चौड़ी होती है तो धीरे धीरे जो परम ऊंचाई है वो घटने लगती है। इसको आप इस तरीके से आ, समझ सकते हैं इसमें। Let me show you Davis जो है वो इस तरीके से, ये आपको दिख रहा है, ये युवावस्था है, ये प्रौढ़ अवस्था है और ये जीर्ण अवस्था है। ये घाटी के विकास की तीन स्थितियाँ इसके अंदर बताई गई। तो डेविस के अनुसार जो प्रौढ़ अवस्था है उसमें लंबवत अपरदन की अपेक्षा क्षैतिज अपरदन अधिक होता है और वो सबसे ऊँचे भाग को भी प्रभावित करता है और निचले भाग को भी प्रभावित करता है। तो इस कारण जो उच्चावच है, ये ऊँचा भाग है, ये घाटी के निम्नतम भाग, इनके बीच की दूरी घटने लगती है। तीव्र अपरदन की वजह से जो ये ऊपरला भाग था ये तेजी से नीचे की तरफ झुकता है, ये प्रौढ़ अवस्था है। परम ऊंचाई घटती है। अंत में जो दोनों हिस्से थे ये एक दूसरे के, जो सबसे ऊँचा और जो सबसे गहरा जिसको नदी ने किया, ये धीरे धीरे एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं और एक समप्राय मैदान में, मतलब एक समप्राय मीन्स करीब करीब जो समतल हो, समप्राय मैदान में वो चीज परिवर्तित हो जाती है और उसमें मोनोडनाक, ये एक शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया। मोनोडनाक जो है अल्पेश अल्प अपलेशियन के मोनोडनाक पहाड़ी के नाम पर उन्होंने इसको लिया। खड़े रह जाते, मतलब आप वो समतल मैदान है उसमें कहीं कहीं कुछ गुंबदनुमा आकृति रह जाती है, ये जीर्ण अवस्था है, ये सबसे लास्ट स्टेज है। तो डेविस जो थे, जैसा मैंने पहले कहा कि वो अपने समय से बहुत आगे के शोधकर्ता थे।
और ये उन लोगों की श्रेणी में थे जो लोग स्वयं से ऐसे स्थानों में जाकर वर्षों रहते या लगातार जाकर देखते थे कि क्या क्या परिवर्तन हुए। इनका ज्ञान केवल किताबी ज्ञान नहीं था या कोई लैब के मॉडल्स से इन लोगों ने चीज़ें नहीं सीखी थी। इन्होंने वास्तविक चीज़ों को जाकर महसूस किया था, उनकी तीव्रता, उनका नदी अपरदन से जो चीज़ें हो रही हैं उनका प्रभाव। तो ये चीज़ें अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण थी। और मैं फिर ये कहूँगा कि जिस समय डब्ल्यू एम डेविस ने ये चीज़ें सोची, उस समय आपका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तब तकनीकी ज्ञान कितना एक था, कितने एक ट्रांसपोर्ट के साधन थे, कितने संचार के साधन थे। तो ये वो व्यक्ति थे जिनको आप कह सकते हैं कि जो ऐसे शोधकर्ता थे जो स्वयं से जाके चीज़ें देखते थे और उनके बारे में अध्ययन करते थे, बहुत गहनता से अध्ययन करते थे और फिर कोई बात अपनी प्रतिपादित करते थे। और महत्वपूर्ण बात यह है कि जो उन्होंने कहा उसको आज भी मान्यता मिल रही है। इसके बाद अगले वीडियो में मैं चर्चा करूंगा डेविस के चक्र की क्या-क्या लोगों ने आलोचना करी और उन आलोचनाकर्ताओं में आ, सबसे प्रमुख पैंक महोदय थे। उन्होंने एक और नए तरीके से चीज़ों को अपरदन चक्र को समझाने का प्रयत्न किया। हालांकि वो बहुत अल्प अल्प आयु में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो फिर हम उसके बारे में इससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे।